हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है CLASSIFICATION OF MEMORY। MEMORY का CLASSIFICATION देखेंगे हम इसमें MEMORY कितने टाइप से क्लासीफाई किए हुए हैं और उसमें उस कैटेगरी में कौन-कौन से MEMORY आते हैं। ठीक है, MEMORY होता क्या है ये इसके जस्ट एक पहले के लेक्चर में हमने कंप्लीट कर लिया है, आप उसमें से अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसमें मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि MEMORY होता क्या है। तो चलिए MEMORY के CLASSIFICATION को स्टार्ट करते हैं। MEMORY दो पार्ट में क्लासिफाइड है, primary memory, secondary memory. Primary memory के अंदर आता है RAM और ROM। RAM का फुल फॉर्म क्या होता है? RAM का फुल फॉर्म है random access memory and ROM का फुल फॉर्म है रीड ओनली MEMORY। यह है हमारा Primary MEMORY। Secondary MEMORY में क्या आता है, इसका Primary MEMORY का भी डेफिनेशन देखेंगे हम, Primary MEMORY किसे कहते हैं, पहले हम CLASSIFICATION देख लेते हैं। और Secondary MEMORY में क्या आता है, magnetic tape, optical disc, floppy disk and hard disk. ये हमारा Secondary MEMORY है। MEMORY, MEMORY का डेफिनेशन देखिए। It can be defined as the place where the data is stored. ऐसा जगह जहाँ पे डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं। इसके पहले MEMORY का पूरा चैप्टर मैंने समझाया, MEMORY किसे कहते हैं मैंने इसके पहले के लेक्चर में अच्छे से समझाया, फिर भी मैं शॉर्टकट में मैंने आपको यहाँ बता दिया। ऐसा जगह जहाँ डेटा को हम स्टोर करके रख सकते हैं, कोई भी जगह जहाँ डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं उसको MEMORY बोलते हैं। चाहे वो कोई भी MEMORY हो, RAM हो, ROM हो, फ्लॉपी डिस्क हो, हार्ड डिस्क हो, कुछ भी हो जहाँ पे डेटा को स्टोर कर सकते हैं, पेन ड्राइव भी कह सकते हैं, कोई भी ऐसा डिवाइस या कोई भी ऐसा जगह जहाँ पे हम डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं उसको हम MEMORY कहते हैं। MEMORY कितने टाइप, MEMORY का ये हमने Primary MEMORY, Secondary MEMORY देखा था ना, ये देखिए Primary एंड Secondary। तो अब हम देखेंगे Primary MEMORY क्या होता है। तो देखिए Primary MEMORY, it is small in capacity, इसका कैपेसिटी बहुत कम होता है, छोटा होता है Primary MEMORY का capacity. Located inside the computer, ये कहाँ रहता है? COMPUTER के अंदर, CPU में रहता है, COMPUTER के अंदर रहता है। Located close to the CPU on the computer motherboard, computer के मदरबोर्ड पे ही CPU के पास होता है। मदरबोर्ड, अ, मैंने बताया था ना, एक ऐसा बड़ा सा, अ, आईसी होता है जिसको हम मदरबोर्ड कहते हैं, उसी पे CPU लगा रहता है, इधर RAM लगा रहेगा, ROM लगा रहेगा, सब साथ में बगल-बगल में लगे रहते हैं। तो मर, ये है मदरबोर्ड, ये क्या है, मदरबोर्ड। इसी मदरबोर्ड पे, इसी मदरबोर्ड पे सीपीयू, RAM, ROM सब लगा रहता है। तो Primary memory कहाँ होता है? Located inside the computer, computer के अंदर है। अंदर कहाँ है? Close to the CPU, CPU के क्लोज, CPU के पास में ही, CPU के पास में ही रहता है। ऑन द मदरबोर्ड, मदरबोर्ड के ऊपर ही CPU के पास में ही लगा रहता है Primary memory. और ये बहुत छोटा होता है इसका capacity. Accessed directly by CPU, CPU के साथ डायरेक्टली एक्सेस कर सके ना, मतलब डायरेक्टली ये यहाँ पे कोई कुछ भी हुआ, कोई भी छोटा सा प्रोग्राम जो मेन प्रोग्राम रहता है ना वो Primary memory में रहता है, तो ये डायरेक्टली इसके साथ अटैच्ड रहता है, इसलिए इसको इसके बगल में रखते हैं, पास में रखते हैं। Known as main memory, internal memory. Primary memory को हम मेन मेमोरी भी कहते हैं। मेन मेमोरी मतलब मुख्य मेमोरी, इंपॉर्टेंट मुख्य, सबसे मेन, या इंटरनल मेमोरी, अंदर का मेमोरी, इंटरनल मेमोरी भी इसको बोलते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये सब, सारे पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका एग्जाम्पल है RAM, ROM, cache memory, P ROM, EPROM, registers, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट देखिए, मेन मेमोरी को, Primary memory को वोलाटाइल मेमोरी भी कहते हैं। वोलाटाइल मेमोरी क्यों कहते हैं, क्यों इसका नाम है वोलाटाइल मेमोरी? क्योंकि कंप्यूटर बंद करते ही सभी डेटा नष्ट हो जाता है। जितना डेटा है इसके अंदर वो सारा लॉस हो जाएगा, सारा बंद हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा, इसलिए इसको हम वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं, इसलिए इसे हम वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं। It can't store data permanently, can't नहीं कर सकता, डेटा को परमानेंटली स्टोर नहीं कर सकता। अगर स्विच ऑफ हुआ, कंप्यूटर बंद हुआ, लाइट गई, तो जो भी डेटा था वो सारा नष्ट हो जाएगा, इसीलिए इसको हम वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं। एमसीक्यू में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये, Primary memory को वोलाटाइल है या इनवोलाटाइल है? तो वोलाटाइल है। RAM कौन सा मेमोरी है, Primary या सेकेंडरी है? Primary है। कहाँ लगा रहता है? सी ये मदरबोर्ड के ऊपर लगा रहता है, CPU के पास में है। ठीक है, तो ये था हमारा Primary memory. हमारा Primary memory का ये सारा पॉइंट्स हमने कवर कर लिया है। ये देखिए, Primary memory, RAM, ROM, cache memory, ये तीन आता है Primary memory के अंदर। RAM फिर फर्दर दो पार्ट में क्लासिफाइड है, S RAM, D RAM. S RAM का मतलब होता है स्टैटिक RAM. RAM का मतलब तो पता है ना, ये random access memory, static random access memory, ये फुल फॉर्म है एस RAM. डी RAM मतलब, डी मतलब dynamic RAM, dynamic RAM. D का मतलब dynamic. ROM, P ROM, E P ROM, double E P ROM, इसको हम ई स्क्वायर पी ROM भी कहते हैं। इसको देखिए दो ई है ना, यहाँ पे दो ई है ना, तो ई का स्क्वायर पी ROM भी बोलते हैं। और ये कैश मेमोरी, इसको हम डिटेल से फर्दर स्टडी करेंगे इसके नेक्स्ट लेक्चर में। यहाँ पे आपको Primary memory समझ में आ गया, ये सारे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे Secondary memory. ठीक है, तो ये लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट होता है। धन्यवाद।